मेरा बेटा जो दस महीने का है तो इतनी धूप में पता नहीं वो कहाँ होगा कहाँ नहीं होगा। प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो वीडियो ताकि मैं अपने बच्चों से जल्द से जल्द मिल सकूं। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਜੋ ਵੀ ਜੋ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸਾਰੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਗੇ। ਤੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਘਰੇ ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ। तेरी मम्मी का रो रो के बुरा हाल है, तड़फ रही है, एक बार उससे बात तो कर ले। ज़्यादा बाप का भी उतना ही हक है जितना कि माँ का होता है। मेरे को पता होना चाहिए कि मेरा बच्चा कहाँ है, कहीं सही संगत में है, कहीं है। मैं उनको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता हूँ। चार साल में मेरे ज़िंदगी में शादी हुए हुए हैं, दूसरी बार तो मैंने पकड़ा चैटिंग में।
अच्छा, पहले भी चैटिंग
हाँ, चैटिंग आज से ढाई साल पहले चैटिंग करते हुए पकड़े गए थे। तब भी एक दिन ऐसे ही घर से निकल गई तो अगले दिन वापस आ गई थी घर पे। वो भी शादीशुदा है, उनमें इनमें एक दूसरे से साथ दोबारा ਜ- ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਜੀਵਨ ਬਿਤਾਉਣ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਚੀ ਗਈ ਹੈ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣਾ। ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਚੈਟਿੰਗ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। चैटिंग पढ़ते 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 मेरा दिमाग ख़राब हो गया भी मेरे इस परिवार के लिए हर चीज़ कर रहा हूँ, हर चीज़ कर रहा हूँ, इतना लंबा इलाज करवाया बेटे का, बेटा हुआ मेरे पास, हर उसे अच्छी परवरिश दे रहा हूँ, तो मेरे पीठ पीछे ये हो रहा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं वायस ऑफ पानीपत और मैं हूं आपके साथ Kulwant Singh. स्क्रीन पर आप एक महिला की फ़ोटो देख रहे होंगे और एक छोटा सा बच्चा है, उसकी तस्वीर देख रहे होंगे। इस तस्वीर के बारे में आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले अपील ये है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। मामला आपको बताते हैं, ये महिला जो है अ, लुधियाना से लापता हुई है और पानीपत में देखी गई है। और लुधियाना से ये शख्स जो हैं अ, अ, गुजर रहे थे यहाँ से पानीपत में, किसी को बताया कि पानीपत में ये यहाँ पर देखी गई हैं और वाइस ऑफ पानीपत का ऑफिस ढूंढते ढूंढते यहाँ ऑफिस तक पहुँचे हैं और गुहार लगा रहे हैं, क्योंकि 10 महीने का बच्चा भी है इस महिला के साथ। ये महिला अपने बच्चे को भी लेकर चली गई है, गायब हो गई है और इसी को लेकर ये अ, कभी अमृतसर, कभी पटियाला, कभी कहीं और कभी कहीं अ, इसे ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये बच्चा और इसकी जो माँ है वो नहीं मिली। इन्हीं से बातचीत करते हैं, लेकिन आप लोगों से हाथ जोड़कर अपील है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें, क्योंकि महिला अ, जो है गायब हुई है बच्चे को लेकर। इस महिला की तीसरी शादी थी और 10 महीने का बच्चा थो था, वो इन्हीं सज्जन का था और ये लुधियाना के रहने वाले हैं और इन्हीं से बातचीत करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको दिखा दें, इस तरह के पोस्टर जो हैं अ, लगे होंगे और नीचे जो है नाम पता सब कुछ लिखा होगा। तो ये अ, इनका नाम जो है बताया जा रहा है रोशनी नाम है और उम्र 26 साल बताई जा रही है और लड़के का नाम एकम है और 10 महीने का बच्चा है। सूचना देने वाले अ, को इनाम भी दिया जाएगा क्योंकि अ, दोनों माँ बेटा गायब है और फ़ोन नंबर्स भी लिखे हुए हैं। आपको फ़ोन नंबर पढ़ के सुना दें, आप स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। Nine four six three six six double three double nine, seven double zero nine five eight five three one eight. ये दो नंबर जो हैं इन्होंने जारी किए हैं। स्क्रीन पर हम ये नंबर भी जो हैं टाइटल में आपको दे देंगे। लेकिन अपील ये है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। एक बार इनसे बातचीत करने की कोशिश करते हैं। क्या नाम है जी आपका?
ਮੇਰਾ ਕਮਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ।
ਅ, ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੋਂ ਗੁੰਮ ਹੋਈ, ਕੀ ਚੱਕਰ ਹੈਗਾ, ਕਿਵੇਂ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ?
ਕੀ ਚੱਕਰ ਹੈ ਜੀ, ਬਸ ਮੋਬਾਈਲ 'ਤੇ ਚੈਟ ਕਰਦੇ ਮੈਂ ਪਕੜੇ ਅਤੇ ਉਸੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਹੀ ਸਾਡੇ 'ਚ ਤੂੰ ਤੂੰ ਮੈਂ ਮੈਂ ਹੋਈ ਅਤੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਘਰੋਂ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਦਸ ਮਿੰਟ ਲਈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਹ ਘਰੋਂ ਸਾਰਾ ਗਹਿਣਾ ਅਤੇ ਕੁਛ ਰਕਮ जो घर पे पड़ी होती है घर के गुजारे के लिए, वो इन्होंने ली और घर से निकल गए। उस दिन से तीन तारीख से लेके आज तक ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਦੇ ਕਿਤੇ ਕਦੇ ਕਿਤੇ, कभी अमृतसर, कभी गुड़गांव, कभी दिल्ली, कभी कहाँ। अभी लास्ट टाइम इनका एक हफ्ते पहले गुड़गांव सिक्सटी वन सेक्टर से मेरे को फ़ोन आया है तो मैंने इनको बड़ा समझाने की कोशिश की है, तो अब उन्होंने फ़ोन काट दिया। वो कोई नंबर कोई अननोन पर्सन भी दुकानदार से लेके इन्होंने किया फ़ोन। मैंने उस दुकानदार को बुलाया, वो पूछा भी भैया ये कहाँ पे है? उन्होंने बोला भाई भैया ये पता नहीं हमको कहाँ पे है, हमसे सब फ़ोन मदद के लिए मांगा था और हमने फ़ोन दिया तो उनके साथ अकेली, मैं क्या अकेली थी और उनके साथ एक डेढ़ साल का बच्चा था। उसके बाद में आज तक फिर कोई फ़ोन नहीं, कोई कुछ भी नहीं है। भैया मेरे बेटा, मेरा बेटा जो दस महीने का है, इत, इतनी धूप में पता नहीं वो कहाँ होगा कहाँ नहीं होगा। प्लीज़ आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो वीडियो ताकि मैं अपने बच्चों से जल्द से जल्द मिल सकूं।
ये अ, तीन तारीख को गायब हुई, Panipat में कब देखी गई और गुड़गांवा से जो फ़ोन आया था?
Panipat ਤੋਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਦਸ ਕੁ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਤੇ ਰਾਸਤੇ ਰਾਹ ਜਾਂਦੇ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫ਼ੋਨ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਫ਼ੋਨ ਕੀਤਾ ਪਰ मैं उठा नहीं पाया फ़ोन। जब मैंने उस शख्स को आधे घंटे जब मैंने फ़ोन पे मिस कॉल देखी तो कहा कहा था भी मैं Panipat से बोल रहा हूँ, एक लेडीज़ और एक बच्चा यहाँ मेरे को बस अड्डे के पास मिले थे और उनके पास एक बच्चा था। तब मैंने समझ गया भी ये रोशनी ही थी मेरे बच्चे के साथ मेरी पत्नी, तो तब बस ये इतना पता चला था Panipat के बारे में। इसीलिए मैं Panipat में आज इन ਭਾਜੀ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ आया, इनसे अब मैंने हेल्प मांगी तो इन्होंने मेरी हेल्प की, मेरे को बहुत सहारा दिया इस इन्होंने बस।
ਗੁੜਗਾ ਗੁੜਗਾਵਾਂ ਕਦੋਂ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਹੋਈ, ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ ਤੁਹਾਡੀ?
ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਬਸ ਡਰਦੇ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਏਕਮ ਕੱਲੀ ਕੱਲੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੜਫ ਰਿਹਾ ਆ, ਬਈ ਇਹਦੇ ਕੱਪੜੇ ਤਾਂ ਦੇ ਦਿਓ।
हम्म।
ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਜੋ ਵੀ ਜੋ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸਾਰੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਗੇ, ਤੂੰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਘਰੇ ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, तेरी मम्मी का रो रो के बुरा हाल है, तड़फ रही है, एक बार उससे बात तो कर ले। तो बस उसके बाद फ़ोन कट हो गया, उसके बाद फ़ोन नहीं आया।
कुछ चलो कहना तो नहीं चाहिए क्योंकि करेक्टरलेस थी, क्योंकि दो शादियां पहले हो चुकी थी और तीसरी बार चैटिंग करते पकड़ी गई आपके साथ।
सर पहली शादी के बारे में तो मेरे को पता नहीं था, सेकंड शादी में के बारे में पता था। मेरे को शादी होने के बाद फिर सबसे पहली वाली मैरिज का मेरे को बाद में पता चला था। जो इस लड़के के साथ जब मेरी शादी हुई है तो ये तो मेरे सामने की बात है, मेरे से मेरे एरिए में ही ये रहते थे, वहाँ पे इसका हस्बैंड के साथ झगड़ा बहुत ज़्यादा होता था।
हम्म।
क्या पता मेरे को उसका अंदर की बात नहीं पता, क्या वो इसी वजह से होता हो भाई वहाँ पे भी ऐसी हरकत करती हो, मेरे से तो सामने मेरे कुछ भी नहीं भी मैंने देखा, बस ये होता था इनमें झगड़ा बहुत होता था, तो वो क्या पता इसी वजह से होता था।
हम्म।
दो दूसरी बार तो मैंने अब चार साल में मेरे ज़िंदगी में शादी हुए हुए हैं, दूसरी बार तो मैंने पकड़ा चैटिंग में।
अच्छा, पहले भी चैटिंग कर रहे थे?
हाँ, चैटिंग आज से ढाई साल पहले चैटिंग करते हुए पकड़े गए थे, तब भी एक दिन ऐसे ही घर से निकल गई तो अगले दिन वापस आ गई थी घर पे। अब सबसे मेन ज़रूरी बात है अभी हमें बच्चे की सबसे ज़्यादा बाप का भी उतना ही हक है जितना कि माँ का होता है। मेरे को पता होना चाहिए कि मेरा बच्चा कहाँ है, कहीं सही संगत में है, कहीं है, मैं उनको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता हूं, बस ये जानना चाहता हूं मेरा बच्चा सुरक्षित हाथों में है, जब जिनको मैं अपना जब भी चाहूँ दस पंद्रह दिन बाद जाके मिल सकूं, अपने बेटे को जो उसका हक बनता है उसको दे सकूं।
चैटिंग में क्या बातें हुई बताना चाहो, और दूसरा जिस लड़के के साथ चैटिंग हुई वो लड़का कहाँ का रहने वाला था, उसका बैकग्राउंड?
वो होशियारपुर होशियारपुर उसका एड्रेस निकलवाया गया है, वो होशियारपुर पंडौरी कलां था, वो पड़ता है उनको डाकखाना, ਪਿੰਡ है हडैनी हडैन हडैन ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਆ। पिक्चर भी है उसकी मेरे पास, उसके साथ बातें करते करते भी वो भी शादीशुदा है, उनमें इनमें एक दूसरे से साथ दोबारा ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਜੀਵਨ ਬਿਤਾਉਣ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਚੀ ਗਈ ਆ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣਾ। ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਚੈਟਿੰਗ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ।
ਅੱਛਾ, ਮਾਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੁਮ
ਹਾਂਜੀ, ਮਾਰ ਕੇ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਵੀ ਆ ਮੈਂ ਮਾਰ ਦੇਣਾ, ਵੀ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ, जो कुछ भी था ये था। और मेरे बच्चे को बेचने की भी बात उसमें की गई थी, सात आठ लाख रुपए में बेचूंगी।
अच्छा, चैटिंग में ये बातें चल रही थी?
चैटिंग में बिल्कुल सर, मेरे पास मौजूद है होंगे वो सारे पॉइंट्स फ़ोन में है मेरे पास।
ओहो। और ये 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 कहाँ का निकला फिर पकड़ा है पुलिस ने? और
हाँ, पुलिस ने पकड़ा, पूरी छानबीन की है, पर ये शख्स कहता है मेरी तीन तारीख को लास्ट में उनको फ़ोन पे मेरी बात हुई है बस, वो उन्होंने।
तीन तरीक को उसको फ़ोन किया और बोला भी आपके साथ मेरी चैटिंग पकड़ी गई है। तो उस लड़के ने बोला मैंने तो उनको बोल दिया है भाई आप शादीशुदा हो, मैं अनमेरिड हूँ, आप अपने घर पे जाओ। पर जब छानबीन के द्वारा पता चला वो लड़का भी शादीशुदा है, हडैन पिंड है, होशियारपुर रोड ते विजय कुमार उसका लड़ नाम है, बाप का नाम जोगिंदर राम है हैं ते शादीशुदा है, एक बच्चे का बाप है।
ਉਹਦੇ ਉਹਦੇ ਘਰ ਗਏ ਉਹ ਉਹਦੇ ਘਰ ਗਏ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਕੀ ਬੋਲਦੇ?
हाँ ਘਰ ਦੇ ਉਹ ਘਰ 'ਤੇ ਤੋਂ ਉਸਕੀ ਮੰਮੀ ਥੀ ਅਤੇ ਭਰਜਾਈ ਸੀਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਟਿਆਲੇ ਜੋਬ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਮੈਂ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਸੁਣਾਈ ਗਈ, एक रिकॉर्डिंग उसकी जो लड़के ने मेरा फ़ोन नहीं उठा रहा था, जब उसको पता चला गांव के बीच उसको ढूंढता मैं फिर रहा हूँ तो उसने मेरे को बैक कॉल की थी, जिसकी रिकॉर्डिंग मेरे पास है। वो इतना झूठ बोल रहा था हर बात पे भी घर पे कोई नहीं है, मैं तो पीजीआई में हूँ, मेरे जीजा जी और सिस्टर का बहुत भयानक एक्सीडेंट हो गया है। वो सब झूठ निकला। जब घर पे गया तो घर पे सब सही सलामत था और उनके घर वाले पहले तो विश्वास नहीं किया। जब मैंने उनको कहा भी है आपके बेटे का नंबर है, ये आवाज़ उसकी है, तो उस घर वाले हैरान हो गए, पर उन्होंने कोई साथ नहीं दिया, कोई साथ नहीं दिया। दस दिन फिरता रहा। फिर मैंने जाके थाने में गया, थाने में मेरी कोई सुनवाई नहीं हुई। फिर मैं डीजीपी पंजाब चंडीगढ़ नौ सैक्टर च गया था। डीजीपी साहब ने मे- मेरी दस्तावेज़ देखे, मेरी ਹਰ ਗੱਲ ਸੁਣੀ, फिर जाके उन आगे उन्होंने कार्रवाई शुरू करवाई।
अभी पुलिस कस्टडी में है लड़का?
पुलिस कस्टडी में नहीं है अभी, उन्होंने छ- पूछताछ करके अभी जमानत पे उसे छोड़ दिया है। अभी जब भी ज़रूरत पड़ेगी आना पड़ेगा। उसका नंबर वगैरह सब लेके उनको ट्रेसिंग पे डाला हुआ है। अभी किस नंबर से ज़्यादा से ज़्यादा उसको कॉल आ रहे हैं।
ਤੇ ਹੁਣ ਅ, Panipat ਹੀ ਵਿਆਹੀ ਹੋਈ ਸੀ ਕੁੜੀ ਔਰ ਦੂਜਾ ਅ,
पहली पहली शादी उसकी Panipat में ही हुई थी। कोई सोनू नाम का लड़का है, वो किराने की शॉप चलाता था लुधियाना में। यहाँ पे उसका परिवार यहाँ था Panipat में। तो सेकंड वाली शादी थी वो लुधियाना में हुई थी, जो फोटोग्राफर का काम करता था लड़का।
आपकी भी दूसरी मैरिज पहले बता ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਥਾ
ਮੇਰੀ ਸੈਕਿੰਡ ਮੈਰਿਜ ਹੈ ਜੀ। ਨਹੀਂ, ਪਹਿਲੀ ਮੈਰਿਜ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਬੇਬੀ ਹੈ, ਲੜਕਾ ਹੈ।
ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਨਾਨੀ ਨੂੰ ਵੀ ਰੱਖਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੁਛ ਹੈ?
ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਲਈ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਔਲਾਦ ਲਈ, ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਂ ਦੀ ਵੀ ਲੋੜ ਹੈ बेटे को और बाप की भी, भी ਲੋੜ है। मैं हर तरह से समझौता करने को, मेरे पास मेरा बेटा लेके आए तो मैं दोनों की परवरिश करने को आज भी तैयार हूँ।
ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਥੋੜਾ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੋ ਕੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ?
ਮੈਂ ਲੁਧਿਆਣੇ ਨਿਊ ਅਮਰ ਨਗਰ ਮੱਘਰ ਦੀ ਚੱਕੀ लुधियाने का रहने वाला हूँ और मैं जॉब करता हूँ, मार्केटिंग की जॉब करता हूँ।
चैटिंग WhatsApp ਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ Facebook ਮੈਸੇਂਜਰ ਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਕਿਤੇ ਤੇ
WhatsApp पे हो रही थी, WhatsApp पे हो रही थी। तो जब मैंने इसका फ़ोन अभी भी मेरे पास है तो उस पर ये स्नैपचैट चलाते थे, स्नैपचैट पे भी चैटिंग करते थे। जे हर तरह जो चैट पकड़ी गई है वो WhatsApp पकड़ी गई है।
तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें क्योंकि अ, मारने की भी साजिश और बच्चा बेचने की भी साजिश जो है वो हो रही थी। अ, अपील यही रहेगी कि अब गुड़गांवा में ये हैं और Panipat से किसी अ, सज्जन के नंबर से फ़ोन किया था। रोशनी इसका नाम है, 26 साल उम्र बताई जा रही है और बच्चा जो है 10 महीने का है। लेकिन बड़ी बात यह है कि घर पे जब ये नहीं होते थे तब ये WhatsApp से, स्नैपचैट से जो है बातचीत करती थी। अभी ये पता लग पाया कि ये दोनों कैसे संपर्क में आए थे?
ये संपर्क में ऐसे आए थे कि हमारे मेरे गली में ही ये किराए पे रहते थे अपने हस्बैंड के साथ।
अच्छा। हम्म।
इनकी लड़ाई झगड़ा होता था। इस इन्होंने यानी मेरे पास इन्होंने गुहार लगाई भी मेरे को यहाँ से निकलना है या कुछ भी करना है, है ना। तो मैंने बहुत रिसर्च के बाद देखा भी हाँ मेरे को तो पता लगता था इसका पति मेरे सामने भी कई बार उसने मारा पीटा, अ, नील पाए ਅੱਖਾਂ ਤੇ, कई बार इसको बहुत ज़्यादा मारा पीटा। तो मेरे को ये नहीं पता होता था इनके बीच में बातचीत क्या हो रही है, है ना। इन्होंने मेरे को सहारा पाया, मैं उसके हस्बैंड के ऊपर मैंने केस भी लगवा रखा है, अभी चल भी रहा है वो केस पहले हस्बैंड पे, वो इसी के साथ भी वो मारपीट करने का और जो भी इससे डिवोर्स लेने का, पर वो उसने उसने जाली शादी की हुई थी इससे।
किस चीज़ का?
वो कोई रिकॉर्ड लुधियाना कोर्ट में कोई मैरिज का कोई रिकॉर्ड ही नहीं है उसका।
अच्छा, ये आपकी पत्नी और ये लड़का कैसे संपर्क में आया दोनों आपस में?
कौन सा लड़का सर?
ये जो जिसको पकड़ा है पुलिस ने, जिसके साथ चैटिंग करती थी ये।
ये चैटिंग ये तो सर ऐसे है ना, मैं इसको मायके रहने गई थी, मैं लेने गया था दिल्ली, दिल्ली तक इसका भाई छोड़ने आया था।
कहाँ पे? हम्म।
मेरी पौने तीन बजे की दो तारीख की वापसी की ट्रेन थी ते और हम दो घंटे ट्रेन आने में अभी बाकी थे, तो हम खाना खा रहे थे। खाना खाते खाते अचानक इसका फ़ोन पे कोई मैसेज आया तो एकदम से इसने खाना छोड़ के फ़ोन उठाया। मेरे को शक हुआ, चलो इसने फ़ोन उठा के ना फटाफट जान के अपनी मम्मी से बात करने लग गई, भाई मम्मी अ, हाँ जी मम्मी, भाई अभी तो हम स्टेशन पे हैं, अभी तो ग- गाड़ी अभी लेट आनी है, हम तो इतने बजे गाड़ी आएगी तब चढ़ेंगे, अभी तो हम खाना खा रहे हैं। मम्मी से बात करने इसने फ़ोन रखा नीचे, तो मैंने फ़ोन उठाने की कोशिश की तो इसने जैसे ज़बरदस्ती होता है ना अभी फ़ोन में एक मिनट ਛੱਡਤਾ सही, जब मैं तो फ़ोन ਫੜਿਆ अचानक अननोन नंबर उसमें था, उस कोई फीड नंबर नहीं था, अननोन नंबर था नब्बे पाँच नब्बे चार सौ ग्यारह बहत्तर पाँच सौ एक नंबर था उसमें। तो उसी पे मैंने जब उसको ओके किया तो देखा, मैंने उसको पूछा भी नंबर ये कौन सा है? कहते वो नहीं, कोई नहीं, वहाँ पे घर पे कोई मंगवाया होगा, कॉल की होगी। मैंने नंबर को ओके किया, उसमें जब मैंने देखा तो चैटिंग पढ़ते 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 मेरा दिमाग ख़राब हो गया। भी मेरे इस परिवार के लिए हर चीज़ कर रहा हूँ, हर चीज़ कर रहा हूँ, इतना लंबा इलाज करवाया बेटे का, बेटा हुआ मेरे पास, हर उसे अच्छी परवरिश दे रहा हूँ, तो मेरे पीठ पीछे ये हो रहा है। बस इसी झगड़े के कारण वो घर से निकल गई।
चलिए, गुड़गांवा में देखी गई है और Panipat में भी इसने फ़ोन किया था। वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि इस महिला का पता लग सके और क्योंकि तीसरी शादी थी और बच्चा दस महीने का है, गलत हाथों में ना बच्चा चला जाए, इसके लिए आप लोग जो है आपका एक शेयर जो है उस बच्चे तक, उस माँ तक जो है पहुंचा सकता है। तो फिलहाल लुधियाना में मामला दर्ज किया गया है और Panipat में भी ये महिला जो है देखी गई है। VOICE OF PANIPAT के लिए प्रदीप पंचाल के साथ Kulwant Singh.